इसके बारे में हम लोग अध्यान करेंगे In 1915, महत्मा गांधी रेटर्न तो इंडिया फ्राम साउथ अफरीका 1915 में महत्मा गांधी दच्छर अफरीका से भारत वापस लोटे In South Africa, महत्मा गांधी successfully fought against the racist regime with a noble method of mass agitation In South Africa, दच्छर अफरीका में महत्मा गांधी ने successfully बड़ी सफलता के साथ फॉर्टमा ने लड़ाई लड़ी, अगेंस्ट मिस बिरुद, रेसिंग रिजाईम का मतलब होता है जातिवादी सासन, यहीं हत्मा गांधी ने जातिवादी सासन के बिरुद लड़ाई लड़ी विधे नोबल मेथड एक बहुत ही स्रेष्ट ढंग से आप मास एजिटेशन, मानोता के या जनसमूह के आंदूलन के द्वारा इट वाज कार्ड सत्यागरा, इसे सत्यागरा का नाम दिया गया इन आइडिया आप सत्यागरा, यहीं सत्यागरा के बिचार में, इन चीजों पर बल दिया गया इट मेंस, if your cause is noble, इसकार्थ या है कि यदि तुम्हारा कारड स्रेष्ट है, and your struggle is against injustice, और तुम्हारा संघर्ष अन्याय के बिरुद्ध है, then there is no need of physical force to fight the oppressor then, then there is no need, कोई आवसिक्ता नहीं है, आप physical force, एन सारीरिक बलकी to fight the oppressor अपने बिरोधी से लडने के लिए, आपके सारीरिक बलकी कोई आवसिक्ता नहीं है without resorting to the spirit of retribution or aggression, एस सत्यागरही can only succeed in his struggle with the help of non-violence without resorting to the spirit of retribution, बिना किसी कठोड़ दंड की भावना के और aggression यानि आगहात के एस सत्यागरही, एक सत्यागरही व्यक्ति can only succeed in his struggle, अपने संगधर्श में with the help of non-violence, यानि आहिंसा की मदद के द्वारा all the people, all the people including enemy, यानि all the people, सभी लोग including enemy, जहां तक की सत्रुभी समली थे rather than compelling them to accept truth through violence, यानि violence का मतलब होता हिंसा और truth मतलब होता सत्य यानि हिंसा से सत्य की मार्ग को अपनाने के लिए उनको मजबूर किया, should be motivated to see the truth should be motivated, यानि उनको अभिप्रेडा दी गई, to see मतलब देखने की truth मने सत्य को and accepted, इसे स्विकार करने को with intuition, intuition का मतलब होता है अंतर मन से या अंतर आत्मा से this struggle ultimately leads to truth या संघर्ष स्पच रूप से सत्य कुमार्ग दर्शित करता था गांधी जी believed that this path of non-violence can be tied to all Indians in the form of unity गांधी जी विश्वास करते थे कि यहां अहिंसा का मार्ग can be tied, बांधेगा all Indians, मने सभी भारतियों को in form of unity यानि एकता के बंधन में, गांधी जी's view on सत्याग्रह वाज, गांधी जी का सत्याग्रह पिर विचार था, सत्याग्रह is not physical force, सत्याग्रह किसी सारीरिक बल का नाम नहीं है, या सारीरिक बल के लिए सत्याग्रह नहीं है, यह सत्याग्रह neither heart his enemy, सत्याग्रह जो है, अपने सत्रू को भी नहीं चोड़ पहुँचाता है, nor he wants to destroy his enemy, और नहीं वहां अपने सत्रू को नश्ट करना चाहता सत्याग्रा, there is no place, कोई स्थान नहीं है, for malice मतलब इर्ज्या 2S के लिए, इन सत्याग्रा मतलब सत्याग्रा, सत्याग्रा नोलन में किसी केप्रत इर्ज्या 2S की कोई भावना नहीं है, तो यह रहा idea of सत्याग्रा, सत्याग्रा का विचार, rest for next day, thank you,